Dr. Shyam Bansal, जो कि डीएम एफआरसीपी London के बाद as a nephrologist and transplant physician Gurugram में पिछले 21 सालों से प्रैक्टिस कर रहे हैं। ये medanta hospital Gurgaon में Nephrology एंड किडनी मेडिसिन के Director बतौर कार्यरत है। आज हम जानेंगे कि यूरिन में प्रोटीन आए तो क्या करना चाहिए।
उनको 10-12 साल से डायबिटीज़ थी और जब उनके डॉक्टर ने, डायबिटीज़ के डॉक्टर ने रूटीन टेस्ट कराया तो उनको पता चला कि पेशाब से प्रोटीन आ रहा है। तो फिर वो उन्होंने बोला किडनी के डॉक्टर को जाके दिखाएं और वो मेरे पास आए। थोड़ा सा प्रोटीन सब लोगों को किडनी से निकलता है। तो नॉर्मल प्रोटीन जो निकलता है, दो तरह का प्रोटीन होता है। एक तो होता है एल्बुमिन। नॉर्मल पर्सन को पर दिन में करीब 30 एम जी, 30 मिलीग्राम तक एल्बुमिन डेली जा सकता है, जो कि नॉर्मल काउंट होता है। अब एल्बुमिन, इसके अलावा भी कई सारे प्रोटीन होते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट प्रोटीन होता है एल्बुमिन। तो और दो दूसरे प्रोटीन जो जो पेशाब से निकलते हैं उनकी मात्रा दिन में करीब 200 मिलीग्राम पर डे तक होती है, जिसको नॉर्मल माना जाता है। तो अगर आपके यूरिन से एल्बुमिन 30 एम जी से ज़्यादा है या टोटल प्रोटीन 200 एम जी से ज़्यादा है तो इसका मतलब है कि आपको यूरिन से प्रोटीन आ रहा है। और हमको ये देखने की ज़रूरत है कि ये यूरिन में प्रोटीन क्यों आ रहा है और इससे हम कैसे बच सकते हैं या कैसे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे कॉमन कारण है प्रोटीन या एल्बुमिन यूरिन में आने का डायबिटीज़। तो जिन लोगों को लॉन्ग स्टैंडिंग डायबिटीज़ होती है, लॉन्ग स्टैंडिंग मतलब 5-7 साल से ज़्यादा जिनको डायबिटीज़ होती है, कई बार पता नहीं होता, कई बार आपने टेस्ट कराया, सालों से डायबिटीज़ चल रही है बट टेस्ट ही नहीं हुआ, पहली बार आए देखा फिर प्रोटीन आ रहा है, बट एक्चुअल में ये प्रॉब्लम पुरानी है और कई बार पता बाद में चलता है क्योंकि कभी टेस्ट ही नहीं कराया। बट यूजली तो डायबिटीज़ करीब करीब 40% लोगों को जो किडनी की प्रॉब्लम होती है, प्रोटीन आता है, वो डायबिटीज़ की वजह से आता है। तो जिन लोगों को डायबिटीज़ है उनको अपना शुगर कंट्रोल रखना चाहिए, because जैसे बताया 5 या 10 साल बाद आपको पता चलेगा किडनी में प्रॉब्लम है, लेकिन वो प्रॉब्लम ज़्यादातर लोगों को आएगी तभी जब आपके शुगर कंट्रोल ना हो। तो अगर आपको डायबिटीज़ है तो शुगर कंट्रोल रखें, और अगर आपको पेशाब से प्रोटीन आ रहा है तो फिर आप किडनी के डॉक्टर को दिखाएं। और जब पेशाब से प्रोटीन आने लगता है तो कई बार ब्लड प्रेशर भी ज़्यादा बढ़ने लगता है। ब्लड प्रेशर अगर ज़्यादा बढ़ने लगता है तो किडनी में खराबी फिर आने लगती है, प्रोटीन की मात्रा और बढ़ने लगती है। तो अगर आपको प्रोटीन आ रहा है तो आप ध्यान रखें कि आपका ब्लड प्रेशर कैसा है और ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल ठीक से रखें, क्योंकि ये दोनों मिलके किडनी में प्रोटीन ज़्यादा बढ़ा सकते हैं, किडनी से प्रोटीन आना, और किडनी में खराबी भी ज़्यादा कर सकते हैं। दूसरा है प्रोटीन आने का इम्पोर्टेंट कॉज किडनी की कुछ बीमारियां होती हैं जिनको हम Glomerulonephritis बोलते हैं। अब Glomerulonephritis के कई सारे कारण होते हैं। Nephrotic syndrome अगर किसी स्पेशली यंग लोगों में या ओल्ड लोगों में भी ऐसा हो सकता है जिनको डायबिटीज़ ना हो और जिनको पेशाब से प्रोटीन काफ़ी आ रहा है, ये कई बार वन ग्राम, टू ग्राम, थ्री ग्राम, फाइव ग्राम, टेन ग्राम इतना भी आ सकता है। अगर इतना प्रोटीन अगर आपको पेशाब से ज़्यादा आ रहा है और आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आपको जो पेशाब से प्रोटीन आ रहा है ये इन बीमारियों की वजह से हो सकता है। अब हमको कैसे पता चलेगा कि हमको किसी पर्सन को पर्टिकुलरली ये परेशानी है कि उसको, जैसे कई सारी बीमारियां होती हैं, एक एफ एस जी एस होती है, एक एम जी एन, बहुत सारी, तो उसके लिए हमको किडनी की जांच होती है, किडनी बायोप्सी ज़्यादातर लोगों में वो करने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि हमको बीमारी, क्योंकि देखिए जो एलोपैथी में जो इलाज होता है वो एविडेंस बेस्ड होता है, जिससे कि आपको पता चले कि आपकी बीमारी का कारण क्या है, और वो जब तक नहीं पता चलेगा आपका ठीक इलाज नहीं होगा। तो आपकी ऐसे ज़्यादातर लोगों को किडनी की बायोप्सी करने की ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि हमको एक, एक जो स्पेसिफिक बीमारी है उसका पता चल जाता है और बीमारी के पता चलने के बाद में फिर हम उसका इलाज कर सकते हैं। नाइन्टी परसेंट लोग जो कि अगर सही टाइम पे अगर आते हैं और उनकी बीमारी का पता चल जाता है तो उनका इलाज होकर किडनी ठीक होती है, हो सकती है। जैसा मैंने बताया कि क्रॉनिक किडनी डिसीज़ होने का एक बहुत इम्पॉर्टेंट कारण क्रॉनिक Glomerulonephritis होता है, जिसमें कि पेशाब में प्रोटीन आता है, जिसका सालों तक इलाज नहीं होता है और वो धीरे-धीरे करने करके किडनी को ख़राब करने लगती है और वो स्टेज पे पहुंच जाता है जिसमें कि वो इरिवर्सिबल हो जाता है और आगे चल के Dialysis या किडनी बदलने की नौबत आ जाती है। तो अगर इन चीज़ों से बचना है तो ये ज़रूरी है कि हम ये देखें कि हमारे पेशाब से प्रोटीन तो नहीं आ रहा। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, अगर पाँच साल डायबिटीज़ के हो जाएं तो उनको हर साल अपना प्रोटीन चेक कराना चाहिए। इवन जिन लोगों का ब्लड प्रेशर है, स्पेशली अनकंट्रोल्ड ब्लड प्रेशर है, उनको किडनी फंक्शन टेस्ट और यूरिन में प्रोटीन या एल्बुमिन की जांच करानी चाहिए कि ऐसा तो नहीं हो रहा, और, और किडनी के डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, जिससे कि सही समय पे अगर सही इलाज होगा तो हम कई सारी बीमारियों को आगे बढ़ने से रोक सकते हैं, किडनी को ख़राब होने से रोक सकते हैं और Dialysis और ट्रांसप्लांट की नौबत ना आए बहुत सारे लोगों में, ऐसा भी कर सकते हैं।